नमस्कार दोस्तों, आपका sanjeev travel vlog में स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि जो भी लोग amarnath yatra करने गए हैं अपने जीवन में, उनको पता है कि amarnath yatra कितनी कठिन है दोस्तों, क्योंकि amarnath yatra जम्मू कश्मीर में है और जो amarnath yatra का जो रूट है वो बहुत ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ हैं और छोटे छोटे कटीले जो पत्थर हैं उन पर चलकर जाना पड़ता है। बहुत से लोग अपने जीवन में एक बार भी amarnath yatra नहीं कर पाते, क्योंकि amarnath yatra जहाँ है, जहाँ बाबा की गुफा बनी हुई है, वो बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर है, लगातार पहाड़ चढ़ चढ़ के जाना पड़ता है। और हाँ, बहुत सी जगह तो ऑक्सीजन की इतनी कमी है कि यात्री बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं दोस्तों। लेकिन अब केंद्र सरकार ने amarnath यात्रियों की सुविधा के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाने जा रही दोस्तों। आप सभी को बता दें कि बहुत बड़ी खुशखबरी है amarnath yatra के लिए दोस्तों। इसके तहत अब amarnath yatra जो तीन दिन की amarnath yatra होती थी वो अब आठ घंटे में ही पूरी की जा सकती है दोस्तों, क्योंकि जो पहाड़ी इलाका है उसे तीन दिन या दो दिन में पूरा होता था यात्रा, जब भी आप दर्शन कर पाते थे। लेकिन अब सरकार प्लान बना रही है कि इस पूरे दिन को, तीन दिन को ख़त्म करके बहुत मुश्किल से आठ घंटे में कन्वर्ट किया जाए, क्योंकि अब सरकार ने कल पूरा प्लान तैयार कर लिया है कि कहाँ कहाँ हमें सड़क बनानी है और हमें कहाँ कहाँ सुरंग बनानी है दोस्तों। अब आपको शेषनाग से Panjtarni तक ग्यारह किलोमीटर की बहुत लंबी आपको सुरंग का निर्माण किया जाएगा दोस्तों, और जो इसका बजट है वो भी तय कर दिया गया दोस्तों। क्योंकि कल जम्मू कश्मीर में मीटिंग हुई थी जो आपके केंद्रीय सड़क व परिवहन मंत्री Nitin Gadkari ने की है दोस्तों। इन्होंने फैसला किया है कि अब amarnath yatra तीन दिन की नहीं पूरे आठ घंटे की जाएगी, क्योंकि जो रास्ता है, जो पहाड़ी इलाका है, इसे तोड़ तोड़ के जहाँ तक सीमित है वहाँ तक सड़क बनाई जाएगी, और जहाँ सीमित नहीं है सड़क बनाने के लिए यहाँ सुरंग बनाई जाएगी, ताकि जो यात्री हैं जो तीन दिन की यात्रा वो आठ घंटे में पूरी की जा सके दोस्तों। इस पर लगातार काम किया जा रहा है और एक महीने के अंदर अंदर जो इसका टेंडर है वो भी उठा दिया जाएगा दोस्तों। जुलाई, अगस्त, सितंबर के आसपास में इसका काम भी शुरू हो जाएगा। आने वाले टाइम में अब आपको amarnath yatra बहुत आसान होने वाली है दोस्तों, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा जो कठिन रास्ता वो आपका शेषनाग से Panjtarni तक है दोस्तों, जहाँ पर सुरंग बनाई जाएगी, और जो आपका बाकी जो रास्ता वहाँ पर सड़क का निर्माण किया जाएगा दोस्तों। जो इसकी लागत है दोस्तों वो पाँच हज़ार तीन सौ करोड़ की लागत से जो भी जितना भी कार्य है वो पूरा किया जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों। और Chandanbari की जो बीच का रास्ता सत्तर किलोमीटर का, उस पर सड़क का निर्माण किया जाएगा जो कि जुलाई में हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। इसलिए अगर आप amarnath yatra करना चाहते हैं आने वाले टाइम में तो आप बहुत आराम से amarnath yatra कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। हर हर महादेव दोस्तों।